अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे Snow White Dessert, जो कि मिनटों में बनकर तैयार होने वाला है। नाम जितना प्यारा सा है ना, इसको बनाना भी उतना ही आसान है। एकदम क्विकली बन जाता है, कोई कुकिंग प्रोसेस नहीं है, बहुत ही बेहतरीन बनकर तैयार होता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इस मज़ेदार से डेज़र्ट को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कप हैवी Whipping Cream लेंगे, बिल्कुल ठंडा करके लेंगे। सेमी फ्रोज़न फॉर्म में मैंने इसको लिया है। और इसमें एक टीस्पून वनीला essence डाल देंगे और वन बाय फोर कप डाल देंगे condensed milk. अगर आपके पास condensed milk नहीं है तो आप दो से तीन टेबल स्पून मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं इसमें, या फिर सिर्फ शक्कर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, दो से तीन टेबल स्पून शक्कर डाल सकते हैं। अब हमें इसको व्हिप कर लेना है। हाई स्पीड पर इसको व्हिप करेंगे जब तक इसमें स्टिफ पीक्स नहीं आ जाती हैं। यहाँ पर ये जो मैं Whipping Cream इस्तेमाल कर रही हूँ, इसको मैंने ऑनलाइन ख़रीदा है अमेज़ोन से। अगर आप इसको परचेज़ करना चाहते हैं तो मैं आपको लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये एक स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, सिर्फ आपकी सहूलियत के लिए मैं इसका लिंक आपको प्रोवाइड कर दूँगी। वैसे ये ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं पर भी आपको मिल जाएगी, या फिर आप Whipping Cream पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। हाई स्पीड पर व्हिप कर लेते हैं जब तक इसमें स्टिफ पीक्स नहीं आ जाती हैं। हाई स्पीड पर तीन से चार मिनट के लिए मैंने इसको व्हिप किया है। स्टिफ पीक्स आ गई हैं इसमें, ये देखिए। तो अब हमें डालना है इसमें थ्री बाय फोर कप के करीब coconut का पाउडर, यानी कि सूखे हुए नारियल का पाउडर, जिसको कि dessicated coconut भी बोलते हैं। तो ये इसमें चला जाएगा और इसको हम बहुत अच्छी तरह से मिला देंगे। बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट देगा ये dessicated coconut का पाउडर हमारी क्रीम को एक अलग ही लेवल पर ले जाएगा। इसको आप एक बार बना के देखें, आपको बेहद पसंद आने वाला ये डेज़र्ट बहुत टेस्टी बनकर तैयार होने वाला है। बस जब भी आप Whipping Cream को व्हिप करें तो जो आपकी क्रीम होनी चाहिए वो एकदम चिल्ड फॉर्म में होनी चाहिए या फिर सेमी फ्रोज़न फॉर्म में होनी चाहिए। तो आप देखेंगे ये बहुत ज़बरदस्त व्हिप हो जाती है और इसमें बहुत ही ज़बरदस्त स्टिफ पीक्स बन जाती हैं। इधर हमें एक बोल में चाहिए है एक कप नॉर्मल टेम्परेचर का या फिर ठंडा दूध, और इसमें एक से दो टेबल स्पून शक्कर डाल देंगे। पिसी हुई शक्कर मैं यूज़ कर रही हूँ जिससे कि आसानी से घुल जाएगी। अच्छी तरह से इसको मिला देंगे। यहाँ पर दूध की क्वांटिटी ज़रूरत के हिसाब से बढ़ भी सकती है या फिर घट भी सकती है। अब यहाँ पर मैंने वन बाय फोर कप यानी कि चालीस से पैंतालीस बादामों को तेज़ गर्म पानी में भिगो दिया था, जिससे कि इसका छिलका बहुत आसानी से उतर जाएगा। अब हमें इसको फाइन सा चॉप कर लेना है, पतला और लंबा चॉप कर लेंगे और एक साइड में रख देंगे। अब हमें लेने हैं नौ से दस ब्रेड के slices. ब्रेड के slices के मैंने किनारे काट लिए थे और एक डिश में मैंने अरेंज करके देख लिया, जिससे कि इसका साइज़ हमें पता चल जाएगा किस तरह से ये हमारी डिश में फ़िट हो रही है। तो ये अभी जो slices हैं इनको हमें एक एक करके उठाना है और दूध का जो हमने घोल बना कर रखा हुआ है इसमें हमें इसको डिप करते जाना है और इसी डिश में इसको अरेंज करते जाना है।
तो सारे slices वन बाय वन करके मैं इसमें डिप करती जाऊंगी दूध के अंदर और डिश के अंदर अरेंज करती जाऊंगी। यहाँ पर ये जो डेजर्ट मैं बना रही हूँ, दो लेयर्स में बना रही हूँ, यानी कि ये जो slices की लेयर है मैं दो लगाऊंगी, जिससे कि यहाँ पर नौ से दस ब्रेड के slices लगेंगे। आ, मेरे तकरीबन नौ स्लाइस लगे थे। और आप चाहें तो सिंगल लेयर का भी ये डेजर्ट बना सकते हैं अगर आप कम क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं। तो बस क्रीम की जो क्वांटिटी है वो आपको कम कर देनी है, तो आपकी सिंगल लेयर में बहुत आसानी से बेहतरीन सा डेजर्ट बन जाएगा। तो सारे slices दूध में डिप कर लिए हैं और डिश के अंदर हमने अरेंज कर दिए हैं। अब हमने जो क्रीम का मिक्सचर बनाया है वो आधा मिक्सचर हमें इसके ऊपर स्प्रेड कर देना है। इवनली स्प्रेड करेंगे बराबर सा, और आधा जो मिक्सचर है वो हम बाद में स्प्रेड करेंगे, उसको एक साइड में रख देंगे। क्रीम को slices के ऊपर स्प्रेड करने के बाद अब हमने जो बादाम छील कर रखे हुए थे उसको देखिए मैंने पतला और लंबा सा काट लिया है। ये हमें इसके ऊपर आधे स्प्रेड कर देने हैं, आधे हम दूसरी लेयर में यूज़ करेंगे। यहाँ पर आप अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि ये Snow White Dessert है, इसमें सिर्फ वाइट चीज़ें हम यूज़ करेंगे, तो मैं बादाम यूज़ कर रही हूँ। आप काजू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पूरा जो डेजर्ट का कलर होना चाहिए ना वो वाइट होना चाहिए, जिससे कि बिल्कुल snowwhite की तरह लगना चाहिए, एक बर्फ़ जैसा लुक देना चाहिए। एक चौथाई कप के करीब मैंने grated white चॉकलेट भी ली हुई है जो मैं इसमें डाल रही हूँ, लेकिन ये ऑप्शनल है, अगर आप चॉकलेट यूज़ नहीं करना चाहते तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। और अब वक्त है दूसरी लेयर अरेंज करने का। तो slices की दूसरी लेयर हम इस पर अरेंज कर देंगे दूध के अंदर डुबोकर। और सभी slices इसमें अरेंज करने के बाद अब हमें बाकी की बची हुई सारी क्रीम इसके ऊपर स्प्रेड कर देनी है। और अब हम इसको सजा लेंगे बारीक कटे हुए बादाम से और grated white चॉकलेट से। और इस तरह से हमारा बहुत ही ज़बरदस्त Snow White Dessert बनकर तैयार है। लेकिन अभी ये अधूरा है क्योंकि ये बिल्कुल चिल्ड फॉर्म में नहीं है। इसको बिल्कुल ठंडा करके जब हम सर्व करते हैं ना तो इसका टेस्ट एक नेक्स्ट ही लेवल पर चला जाता है, बहुत ज़बरदस्त इसका टेस्ट आता है। तो मैं इसको कम से कम दो घंटे के लिए फ्रिज में रख रही हूँ, जिससे कि ये बिल्कुल चिल्ड हो जाएगा। इसको फ्रीज़ नहीं करना, इस बात का ध्यान रखिएगा। आप चाहें तो फ्रीज़र में भी रख सकते हैं, लेकिन फिर जल्दी निकाल लीजिएगा जिससे कि इसमें बर्फ़ ना जमे। और अच्छी तरह से इसको क्लिंग रैप से रैप कर दीजिएगा, जिससे कि जो फ्रिज की स्मेल होती है वो इसमें नहीं आएगी, वरना अक्सर फ्रिज के अंदर और जो खाने रखे होते हैं उसकी स्मेल हमारे डेजर्ट में या फिर दूसरे खाने में आ जाती है। तो ढक कर रखेंगे तो कभी भी खानों की स्मेल नहीं आती है दूसरी चीज़ में। और मैंने इसको दो घंटे के लिए बिल्कुल ठंडा कर लिया था, अब ये बिल्कुल चिल्ड है और सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो इस तरह आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त हमारा Snow White Dessert बनकर तैयार हुआ है, जो कि ना सिर्फ देखने में ज़बरदस्त लग रहा है, बल्कि अगर आप इसको एक बार ट्राई करके खाएंगे ना या अपने फैमिली मेम्बर्स को खिलाएंगे तो हर कोई आपसे इम्प्रेस हो जाने वाला है और बार-बार इसको बनाने की डिमांड आने वाली है। बहुत ही बेहतरीन डेजर्ट बनता है और आपने देखा इसको बनाना भी कितना आसान है।
बिल्कुल समझें चुटकियों में बनकर तैयार हो जाता है और बेहतरीन रिज़ल्ट आते हैं। तो अचानक आपके घर में मेहमान आ रहे हों या फिर कोई भी ओकेज़न हो या कुछ भी मीठा खाने का आपका दिल हो तो आप इस डेज़र्ट को ट्राई ज़रूर करें। मुझे पूरा यकीन है बहुत पसंद आएगा आपको और ट्राई करके मुझको अपने फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि आपको पता है मुझको हमेशा आपके फ़ीडबैक्स का इंतज़ार रहता है। और किस मुल्क से और किस शहर से आप मुझको देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मुझे बहुत अच्छा लगता है आप लोग के बारे में जानकर। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।